Hello friends, फिर से स्वागत है एक नई वीडियो में। फ्रेंड्स, आज के वीडियो में compare करने वाला हूँ। मेरे पास दो स्पीकर है जो दोनों ही का है और दोनों सिमिलर साइज़ में है और डिज़ाइन भी लगभग सेम ही है और थोड़ा सा डिफरेंसेस है और दोनों का मॉडल अलग है। एक है decor nine two point O और एक है sound wave two point O. तो मैं इसका unboxing करने वाला हूँ। I mean दोनों का compare करके बताऊँगा कि आपको कौन सा बेहतर है और कौन सा लेना चाहिए और कौन से बजट में आपको कौन सा बेस्ट है। तो फ्रेंड्स, आगे बढ़ने से पहले चैनल पे पहली बार आए तो चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। साथ में घंटे का ऑप्शन आए तो उसे भी क्लिक कर दीजिएगा ताकि आपको लेटेस्ट वीडियो का अपडेट मिलता रहे। तो चलिए शुरू करते हैं।
ये नेट वाला है, आप देख सकते हैं, जाली वाली डिकोर iBall decor nine इसको बोलते हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पे मॉडल लिखा हुआ है, यहाँ पे iBall का ब्रांडिंग है और डिकोर नाइन है। तो चलिए इसको unboxing कर लेते हैं फटाफट से, और इसके बाद मैं दूसरा वाला स्पीकर भी करूँगा। तो आप देख सकते हैं ये कुछ ऐसा लुक दिखता है इसका, और ये देखने में कुछ इस तरीके का है, आप देख सकते हैं। और ये ऊपर से नेट है, काफ़ी स्ट्रॉन्ग है, अगर ये गिर भी गया तो ये टूटेगा नहीं। iBall लिखा हुआ है यहाँ पे, ब्रांडिंग है। और अब कर लेते हैं sound wave two point O, जो इसका आप देख सकते हैं यहाँ पे लिखा हुआ है sound wave two two point O. आप देख सकते हैं कंप्यूटर मल्टीमीडिया स्पीकर यहाँ पे लिखा हुआ है। तो चलिए अब इसका unboxing करते हैं और जानते हैं इसका, दोनों को मैं प्ले करके मैं आपको दिखाऊंगा और डिसाइड करके बताइएगा कि दोनों कौन सा बेस्ट है, ठीक है। तो सबसे पहले हम इसे आ, इसको unboxing कर लेते हैं, उसके बाद मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। तो चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, ठीक है। तो सबसे पहले मैं इसको यहाँ से इसको बॉक्स को ओपन कर लेता हूँ और इसके बाद इसमें ये देखने को मिलता है, आप देख सकते हैं सेम दोनों में ये जो पोर्ट दिया गया है सेम ही है दोनों में। और ये है जो चार्जिंग के साथ भी पावर कनेक्ट कर सकते हैं, और ये फ़ोन फ़ोन के अंदर ये दूसरा वाला लगा सकते हैं, ठीक है। और ये ये चार्जिंग के साथ और ये दूसरा वाला फ़ोन के साथ three point five M M jack है, आप देख सकते हैं, ठीक है। तो इसको फ़ोन के और पीसी के साथ लगा सकते हैं। और यहाँ पे आपको वॉल्यूम कंट्रोलर दिया जाता है, जिसे आप वॉल्यूम डाउन और बटन अप और डाउन कर सकते हैं। और ये सेम चीज़ दोनों में ही देखने को मिलता है, ठीक है। ये कंट्रोलर और ये कंट्रोलर और ऑडियो जैक वगैरह ये सब ये, मतलब तो सिर्फ यहीं पे है और इधर आस और कुछ भी नहीं है, सिर्फ इसी से ऊपर से घटा बढ़ा सकते हैं। और ये जो पिन है ये सेम दोनों दोनों में ऐसे three point five M M और, और ये जो U S B port type में ये भी आपको सब में देखने को मिलता है। तो चलिए अब हम यहाँ पे दोनों को कंप्यूटर से कनेक्ट कर लेते हैं और देखते हैं सबसे बेस्ट साउंड कौन प्रोवाइड कराता है। और आप डिसाइड करके मुझे बताइएगा कि आपको कौन सा लेना चाहिए। प्राइस और इसके दोनों का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। तो ये तो फ्रेंड्स दोनों को फटाफट लगा के चेक कर देते हैं।
तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं इसका म्यूज़िक काफ़ी कम है। अब एक बार ये बढ़ाऊंगा मैं आपको यहाँ से, तो आप अब देख सकते हैं। और फ्रेंड्स आपने इसका साउंड तो देख लिया होगा, काफ़ी क्लीन है, काफ़ी यूनिक भी लग रहा है। अब मेरे पास एक और है जिसका मैंने अभी इसका unboxing किया था, ये वाला जिसको बोलते हैं डिकोर। और इसमें है कि आपको यहाँ पे लोहे का जाल मिलता है और इसमें बाकी अंदर से सिमिलर ही लगता है, ठीक है। तो इसमें ज़्यादा सेफ्टी मिलता है अकॉर्डिंग इसके, ठीक है। अगर गिर भी गया तो ये फटेगा नहीं, क्योंकि इसमें आपका फटने का डर वगैरह होता है। लेकिन अगर साउंड क्वालिटी वाइज आपको मैं चला के दिखा देता हूँ और आप ही डिसाइड करके बताइएगा, और बाकी मैं भी आपको बताऊंगा यहाँ पे कौन सा बेस्ट है। फिलहाल तो मैं इसको मैं हटा देता हूँ और दूसरा वाला लगा देता हूँ मैं पिन। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं, तो आप देख सकते हैं जो कि साउंड में अगर कंपेयर करते हैं तो दोनों ही एकदम ज़बरदस्त है।
और फ्रेंड्स प्राइस की बात करें तो चार सौ चालीस रुपये का प्राइस आपको डिकोर नाइन का पड़ेगा। और फ्रेंड्स जो साउंड वेव है उसका प्राइस चार सौ उनहत्तर रुपये है। तो आप देख लीजिएगा, जो भी डील अच्छा हो उस पर आप परचेज़ कर सकते हैं। और फ्रेंड्स मैं आपको बोलूँगा कि आपको डिकोर नाइन परचेज़ करना चाहिए, क्योंकि आपको अगर बच्चे वगैरह हैं, अगर वो गिरता उड़ता है तो वो टूटेगा भी नहीं जल्दी से, मतलब फटेगा नहीं। लेकिन आपको लगता है मैं सेफली रख सकता हूँ तो मैं आपको बोलूँगा साउंड वेव टू ही परचेज़ करें।
फ्रेंड्स I hope कि वीडियो पसंद आया। पसंद आए तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। साथ में घंटी का ऑप्शन आया तो उसे भी दबा दीजिएगा ताकि आपको लेटेस्ट वीडियो का अपडेट मिलता रहे। तो मिलते हैं ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। कोई भी सवाल हो आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बता सकते हैं। तब तक के लिए नमस्कार।